आज हम आए दुर्गापूर जो की काफी फेमस एरिया है और मैं अभी इसका दिखाने जा रहा हूं पुरा ना जा रहा छोटा सा एक पहाड है और यहां पे काफी पीड़ भी लगी है मकर संक्रांते के दिन में ठीक ना तो आईए सारा डीटेल हम जानते हैं तो यह जार्खंड के बोकारो जीला जार्खंड राज के बोकारो जीले के कसमार प्रखंड में ठीक ना अब देखिए यहां से मैं काफी उच्छा है पडवत तो आपको सुर्छ देखी रहा होगा किस प्रकार है तो फिलाल तो हम चड़ाई करने वाले हैं और काफी लोग भी आए हैं तो सारा कुछ हम दिखाते जाएंगे आपको ठीक ना इसका द्रिश से और यहां पर आपको काफी अच्छा फिलोगा आएंगे तो जरूर सेर करना चाहिए आईए हम आपको उपर क्यों ले जाते हैं यह देखिए हम कुछ उचाई पर आएं और यहां से खेत कैसे दिख करते जाएंगे कि किस परकार है देखिए अभी काफी उचाई पर ठेक ना जैस्पर का बीडियो दे दिया हूँ अगर आप नहीं देखिए तो पुरा सारा कुछ बता ही दिया हूँ उसी पर कार में इसमें भी बताऊंगा देखिए मैं यहां का रास्ता दिखते हूं कि कि क प्रकार आपको चड़ना पड़ सकता है इसी प्रकार होगयो हुआ इसी प्रकार ठीक ना इधर से यही अच्छा रास्ता मतलब कि आपको ठ्रे mahona पढ़ेगा इसके लिए ह prof चलिए तो चल लगतoden किर भाइ साओ ठीक तो देखिए यहां पर हम काफी हुचाई पर पहुंच चुके हैं और फिलाल तो मेरा पेसेंट आ चुका है तो मुझे फिर से लगता है अपना लेब जाना पड़ेगा तो फिलाल पॉसिस करूँगा कि मैं वीडियो को पूरा कर लूँ उसके बाद ही मैं अपने जाओ काम पर तो देखिए काफी हुचा पही आ चुके हैं थीक ना काफी हाइट में हमें अब लोग नीचे का मैं द्रिस दिखा जीता हूँ यह देखिए नीचे का द्रिस और उपर का भी मैं आवी आपको द्रिस दिखा जीता हूँ उसके बाद हम लगातार उमचाई पर चड़ते अभल देखिए काफी उचाई पे हैं और काफी लोग भी जा रहा है अब हम आपको नीचे का द्रिस भी दिखा देते हैं सारा कुछ देखते जाएंगे आसानी सापको चड़ना नहीं तो फिसल के गिर भी सकते हैं तो देखिए काफी उचाई पे हैं और यहां से मैं दिखा दूँ आपको नीचे भी और उपर भी ठीक ना तो काफी लोग भी आ रहे हैं मेरे दोस्त तो उपर चले गया हैं मैं वीडियो बनाते बनाते जा रहा हूं आराम से और आगे भी बनाता रहूंगा चलिए और नीचे भी उतरते टाइम आपको दिखाऊंगा यहां से मैं सारे के सारे खेत बिल्कुल क्लियरली दिख रहे हैं हाँ आप देखिए लगभग उचाई पर है ठीक ना काफी हाई पर और यहां से मैं आपको नीचे भी दिखा दूँगा आए अब यहां से थोड़ा सा लगदा है कि हम किसे उचाई हेलेरिया पर आएं कहां गुमने आ गएं देखिए कहां गुमने आ गए हैं यह चली मेरा टाइम होने वहला है अब वह देखिए आपको नीचे दिख रहा होगा वहीं पर चोटा सा एक मंदिर है और आपको अगर आते हैं किसी भी धर्म के लोग आ सकते यहां पर हिंदू मुसलिम से किसाई और इंडिया से आप किसी भी कम्यूंटी से हो कोई भी रोक टोक नहीं है लेकिन जब आप आएं तो यहां पर थोड़ा सा चारोर का नजारा देख लिजिएगा और वैसे भी मैं सारा कुछ दिखाई देता हूं यहां से गाहां भी आपको दिख रहे होंगे वह देखे गाहां वह स्पीर तो मैं देखा देता हूं आपको आसानी से मालुम पर जाएगा देखे उसी रास्ते से आए इसी रास्ते था राचते और हम लोग चड़ाएगे थे वहाई पे आप लोग आदमी क्षोटे छोटे दिख रहे हों वसी छोटे चोटे आदमी जो दिख रहे हैं ठेक ना उदर से चड़ाय किये थे और इधर आया अब उदर चरणा उदर चड़के वम बताते कि इतने ही उदर से दिख ओई के हैं तो आप देखिए यहां से कैसा दिख रहा है देखिए एक दम टेख्या प्तू कि मता हुं आहेगा इये अब देखिए यहां से लगेगा है बिल्कुल देखिए नजारा है चारोर का मैं आपको दिखाई दिया लगवग में सारा कुछ और जब आपको भी आएं बोकारो जारखंड अस्पेसली तो यहां पर सेर कीजिएगा क्यूंकि मैं अपनी घर का जो इलाका है सारा कुछ तो आपको दिखाई रहता हूं लगवग और देखिए सन अब सेट होने वाला यानि की अस्त होने वाली है स्वरी और उधर से भी मैं आपको एक दिखाई दिखाई देता हूं एक जलक वैसे तो मेरे केमरा का मेगापिक्सल कापी लो है हाई मेगापिक्सल का है इसलिए आपको उतना के लिए अड़ली नहीं दिख पाता है जितना की अधर केमरा से दिख पाता होता है अगर इस बार मेरा पेमेंट आगा है यूट्यूब से दवाएं पक्का बताता हूं एक अच्छा मोबाइल लूँगा ठीक ना और आपके लिए थोड़ा हाई क्वालिटी का वीडियो बनावाई करूंगा तो चलिए उ यह देखिए यह उस चोर से हम आ गए इस चोर अब देखिए उधर से आप नीचे उतर जाएंगे कि एक ना यहां से आदमी का पर चोड़ चोड़ दिख रहे हैं यह देखिए और इधर सूर यह है अब हम नीचे उतरेंगे ठीक ना अब चारोर में दिखाई दिया बस यह पर हाई सबसे उची आपको दस पंद्रे मिनट लेंगे अच्छा चड़ेंगे तो पंद्रे मिनट लेंगे उससे जाता नहीं अब एंड करते हैं वीडियो को और नीचे उतरते हैं आपको सारा कुछ दिखाई दिया करतो करते हैं करते हैं करते हैं दो